फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे famous metaphysical poet John Donne की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है The Canonization. ये poem 1633 में डॉन की कलेक्शन Songs and Sonnets में पोस्ट ह्यूमरसली पब्लिश की गई थी। ये पोएम जो है ये टोटल 45 लाइंस की है और साथ ही 5 स्टैंजाज में बांटी गई है। हर स्टैंजा में 9 लाइंस हैं और साथ ही हर स्टैंजा की जो राइमिंग स्कीम है वो है A B B A C C C A A. साथ ही फ्रेंड्स अगर बात करें इस पोएम की टाइटल की Canonization, तो फ्रेंड्स Canonization का मतलब होता है जब किसी को मरने के बाद संत की उपाधि दी जाती है। तो यहाँ पर पोएट का भी यही मानना है कि उन्हें भी कैनोनाइज किया जाएगा, यानी उन्हें भी वो दर्जा मिलेगा सेंट का। और वो क्यों होगा तो उनके प्यार के कारण, उनका जो ये सच्चा प्यार है उसके कारण। फ्रेंड्स इस पोएम की मेन थीम भी यही है, लव और साथ ही डेथ, यानी प्यार और मौत, इन दोनों का एक तरह से कह सकते हैं यहाँ कॉन्ट्रास्ट है कि किस तरह जो है प्यार करना इतना ज़्यादा सही है पोएट के लिए कि वो उसके लिए डेथ तक एक्सेप्ट करने को तैयार हैं। लेकिन साथ ही वो कहते हैं कि ये जो डेथ होगी ये मेरी लाइफ की एंड नहीं होगी, बल्कि मैं दोबारा से एक नई पोजीशन के साथ आगे अपनी लाइफ में बढ़ता चला जाऊंगा। ये सारी चीज़ें फ्रेंड्स हम समझेंगे जब हम इस पोएम को पढ़ेंगे। अब फ्रेंड्स अगर बात करें पोइट की तो John Donne एक इंग्लिश मेटाफिजिकल पोइट थे। उनका जन्म हुआ था 22 जनवरी 1572 में और उनकी डेथ हुई थी 31 मार्च 1631 में। अपनी लाइफ टाइम में उन्होंने कई तरह की चीज़ें लिखी हैं जिनमें sonnets, love poems, religious poems, elegies, satires ये सभी शामिल हैं। साथ ही फ्रेंड्स अगर बात करें इनकी फेमस वर्क्स की तो इसमें death be not proud, valediction a forbidden morning, the flea, the good morrow ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और इस पोएम को पढ़कर समझने की कोशिश करते हैं। For God sake hold your tongue and let me love, यानी भगवान के लिए अपना मुंह बंद करो, अपनी ज़बान संभालो और मुझे प्यार करने दो। और चाइड माई पैल्सी और माई गाउट, या चाहो तो मेरी पैल्सी और गाउट को चाइड करो, उसका मजाक उड़ाओ। फ्रेंड्स पैल्सी एक तरह की बीमारी होती है जिसमें लोग बहुत ज़्यादा शेक करने लगते हैं, और गाउट जो है वो भी एक बीमारी होती है जिसे हम गठिया कहते हैं। तो तुम चाहो तो मेरी इन बीमारियों का मजाक उड़ा लो। माई फाइव ग्रे हेयर्स और रूइंड फॉर्चून फ्लाउट, या जो मेरे पांच पके हुए बाल हैं, ग्रे हेयर्स यानी जो पके हुए सफ़ेद बाल हैं, उनका मजाक उड़ा लो, या साथ ही मेरी जो फॉर्चून थी, जो भी पैसे थे मेरे पास, जो कि अब रूइन हो चुके हैं, बर्बाद हो चुके हैं, तुम उसका मजाक उड़ा लो कि पहले मैं अमीर था, अब मैं गरीब हो चुका हूँ।
With wealth your state your mind with arts improve. अब यहाँ सजेशन दिया जा रहा है रीडर को कि तुम्हारी जो स्टेट है, जो तुम्हारा सिचुएशन है, वो वेल्थ से यानी पैसे से सुधर जाएगा और जो तुम्हारा माइंड है वो आर्ट से इम्प्रूव हो जाएगा। यानी तुम अपनी लाइफ को भी सुधार सकते हो, मेरी लाइफ से ध्यान हटाकर अपने ऊपर फोकस करो और इस तरह के स्टेप्स उठाओ। Take you a course, get you a place. साथ ही ये तुम्हें क्या करेगा, तो ये तुम्हें कुछ नॉलेजेबल सिखाएगा। टेक यू अ कोर्स यानी कुछ नॉलेजेबल सिखाएगा और तुम्हें हो सकता है कि एक प्लेस दिलवा दे, एक घर दिलवा दे। ऑब्जर्व हिज ऑनर और हिज ग्रेस. और साथ ही जो किंग है, या नेक्स्ट लाइन में किंग के बारे में बताया जाएगा कि जो किंग है उसकी जो ऑनर है वो देखो, या साथ ही उसकी जो ग्रेस है, जो उसकी शोभा है, उस पर भी नज़र डाल सकते हो। और द किंग्स रियल और हिज स्टैम्प्ड फेस कंटेम्पलेट, या साथ ही तुम्हें ये जानने में मदद कर दे कि जो एक राजा है उसका असली चेहरा कैसा है, या उसका जो स्टैम्प्ड फेस है यानी किस तरह का उसका चेहरा है, क्या वो सीधा नॉर्मल हमारे जैसा चेहरा है या उसका जो चेहरा है वो स्टैम्प्ड है, बिल्कुल चपटा है। ये पता करने में भी तुम्हें समय मिलेगा। व्हाट यू विल अप्रूव, और साथ ही जो भी तुम अप्रूव करते हो, जो तुम्हें सही लगता है, तुम उसे चुन सकते हो। So you will let me love, ताकि तुम मुझे प्यार करने दो, यानी तुम इन चीज़ों में बिज़ी रहोगे तो तुम मुझे मेरी लव लाइफ को डिस्टर्ब नहीं करोगे। इतनी सारी ऑप्शंस दे रहे हैं यहाँ पर पोइट रीडर को। Alas alas who is injured by my love, यानी अलास जो है ये सैडनेस का एक तरह से सिंबल होता है। तो ये बताओ कि कौन दुखी है या कौन परेशान है, किसे चोट लगी है मेरे प्यार से। What merchant ships have my sighs drowned, और जो मैं साइज़ भरता हूँ यानी जो मैं आहें लेता हूँ उसके कारण कौन से मर्चेंट, कौन से व्यापारी के जो जहाज़ हैं वो डूब चुके हैं, ऐसा कभी हुआ है? Who says my tears have overflowed his ground, और किसने कहा है कि जो मेरे आंसू हैं उसने उसकी ज़मीन पर बाढ़ ला दिए या वहाँ पर पानी ओवरफ्लो कर रहा है मेरे आंसुओं के कारण। When did my colds a forward spring remove, यानी कब मेरे अंदर की जो कोल्डनेस है, जो कोल्ड बिहेवियर, मेरा एटीट्यूड जो बिल्कुल ठंडा है, उसके कारण कौन सा आने वाला जो स्प्रिंग है वो हट गया, यानी वो नहीं आया। ऐसा कभी हुआ है कि मेरे बिहेवियर के कारण इस तरह की चेंजेस आई हों? When did the heats which my veins fill add one more to the plaguey bill, और साथ ही ये बताओ कि कब मेरे नसों में, वेन्स यानी नसों में जो गर्मी दौड़ रही है उसके कारण जो प्लेग है उसकी समस्या और बढ़ती जा रही है। क्या ये सारी चीज़ें मेरे कारण बढ़ रही हैं या मेरी जो प्रॉब्लम्स है उसके कारण तुम्हें प्रॉब्लम्स हो रही हैं?
Soldiers find wars and lawyers find out still litigious men which quarrels move. यानी जो सैनिक होते हैं वो वॉर्स, जंग को ढूंढ ही लेते हैं, और जो लॉयर्स होते हैं वो ऐसे लोगों को ढूंढ लेते हैं जो क्वारल करते हैं, यानी जिनका जो काम है, जिनकी जो मंजिल है, वो उसे ढूंढ ही लेते हैं। Though she and I do love, तो उसी तरह मैं और मेरी जो लवर है वो प्यार करते हैं। यानी मैं और मेरी लवर जो है वो अपने अपने प्यार में बिज़ी हैं, लेकिन क्या हमारे प्यार के कारण तुम्हें कोई प्रॉब्लम हो रही है? क्या तुम्हारा कोई काम रुक रहा है, मौसम चेंज हो रहे हैं, जहाज़ें डूब रही हैं, इस तरह की कोई परेशानी तो नहीं हो रही? तो फिर क्यों तुम मेरे प्यार पर इतना ज़्यादा फोकस करके बैठे हो? Call us what you will, we are made such by love. यानी तुम्हें मुझे जो बुलाना है वो बुलाओ, मुझे और मेरी लवर को जो बुलाना चाहते हो वो बुलाओ, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हमारे प्यार के कारण हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। Call her one, me another fly. यानी तुम चाहो तो मुझे और उसे दोनों को ही एक फ्लाई, एक इंसेक्ट बुला सकते हो। वी आर टेपर्स टू, और साथ ही हम टेपर्स भी हैं। टेपर यानी कैंडल्स, हम कैंडल्स भी हैं। And at our own cost die, और अपनी ही कॉस्ट से हम मर जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जिस तरह से कैंडल्स जो हैं वो खुद ही जलते जलते अंत में ख़त्म हो जाते हैं, तो ठीक हम भी उन कैंडल्स की तरह हैं और अपने प्यार में डूब कर एक दिन शायद हम भी ख़त्म हो जाएंगे। And we in us find the eagle and the dove, और ख़ुद में ही हम दोनों तरह के बर्ड्स को देखते हैं, ईगल को भी और डव को भी। ईगल जो कि एक शिकारी है, डव एक जो कि एक शिकार है, ये हम अपने अंदर देखते हैं कि हम कभी एक शिकारी रहते हैं, कभी शिकार रहते हैं, हमारा प्यार ही ऐसा है। The phoenix riddle hath more wit by us, we two being one are it. साथ ही जो फीनिक्स का रिडल है, फ्रेंड्स आपने फीनिक्स के बारे में पढ़ा होगा कि एक तरह की बर्ड होती है जिसकी जब डेथ होती है तो वो जल जाती है, उसमें आग लग जाती है और उस आग के बाद जो एशेज़ होते हैं उससे उसका दोबारा जन्म होता है। तो हम बिल्कुल उस फीनिक्स की तरह हम अपने प्यार के आग में जल तो जाएंगे, लेकिन उससे फिर हमारा दूसरा जन्म होगा और फिर जब हमारा जन्म होगा तो क्या होगा, हम एक हो जाएंगे। वी टू बीइंग वन, हम एक हो जाएंगे, हमारा प्यार हमें जोड़ देगा। So to one neutral thing both sexes fit. ठीक उसी तरह कि जिस तरह से कोई न्यूट्रल चीज़ में दो अलग-अलग सेक्सेस होते हैं, यानी मेल और फीमेल, ये दोनों को अगर जोड़ दें तो एक न्यूट्रल जेंडर हो जाता है। बस उसी तरह हम भी फिट हो जाएंगे। We die and rise the same and prove mysterious by this love. यानी हम साथ मरेंगे और साथ ही दोबारा से हम कह सकते हैं जाग उठेंगे, हमारा उदय होगा। और इस तरह से हम अपने प्यार को मिस्टीरियस साबित करेंगे। हम दिखाएंगे इस दुनिया को कि हमारा प्यार जो है वो कितना अलग है, कितना सच्चा है।
We can die by it if not live by love. यानी अगर हम अपने प्यार के कारण जी नहीं सकते हैं तो हम मर जाएंगे। We can die by it यानी हम अपने प्यार के कारण मर जाएंगे। And if unfit for tombs and hearse our legend be, it will be fit for verse. और साथ ही अगर हमारे मरने के बाद हमारे लिए टूम्स नहीं बनाए जाएंगे, हम किसी की लीजेंड में शामिल नहीं हो पाएंगे, तो कोई बात नहीं, हमारे लिए वर्स यानी कविताएं लिखी जाएंगी। यानी जो रोमांटिसिज्म है वो यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि चूँकि लवर कोई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पर्सन नहीं है कि उनकी डेथ के बाद उनके लिए टूम्स बनाए जाएं, लेकिन उनके प्यार को याद करके लोग कविताएं ज़रूर लिखेंगे। And if no piece of chronicle we prove, और साथ ही अगर किसी भी क्रॉनिकल, क्रॉनिकल एक तरह की हिस्टोरिकल बुक्स को कहा जाता है, तो अगर हम किसी भी क्रॉनिकल में नहीं आ पाएँ, किसी में भी हमारे बारे में जिक्र ना हो, we'll build in sonnets pretty rooms. तो हम क्या करेंगे, जो Sonnets होती हैं, जो छोटी छोटी फोर्टीन लाइन की पोएम्स होती हैं, उसमें हम अपने लिए रूम्स बनाएंगे, अपने लिए जगह बनाएंगे। यानी जो Sonnets होंगे वो हमारे बारे में लिखे गए होंगे। As well a well-wrought urn becomes the greatest ashes as half acre tombs. यानी जिस तरह से एक खूबसूरत अर्न, एक तरह का वॉज गमला जैसा होता है अर्न, जिसमें मरने के बाद लोगों की एशेज रखी जाती है, तो उस अर्न में जिस तरह से उस खूबसूरत अर्न में हमारी बॉडी को रखा जाए, या जो आधे एकड़ में बना हुआ बड़ा सा टूम्ब है उसमें हमारी बॉडी को दफनाया जाए, उससे हमें जो प्रेज मिलेगी, जो इज्जत मिलेगी, उसी की तरह जो सेम इज्जत है वो हमें किस में मिलेगी, उन पोएम्स में। And by these hymns all shall approve us canonized for love. और इन हिम्स के साथ, यानी ये जो लव पोएम्स हमारे बारे में लिखे जाएंगे, उसके साथ सभी लोग इस बात को अप्रूव करेंगे, सभी ये बात मानेंगे कि हम क्या हो गए हैं, हमें कैनोनाइज कर दिया गया है हमारे प्यार के कारण। हमारा प्यार इतना सच्चा था, इतना बड़ा मिसाल था सबके लिए कि सबने हमें कैनोनाइज कर दिया, हमें सेंट का दर्जा दे दिया हमारे उस सच्चे प्यार के कारण। एंड दस इन्वोक अस, और फिर वो जो लोग होंगे जिन्होंने हमें कैनोनाइज किया वो हमें इन्वोक करेंगे, यानी हमारे प्रेज में ये बातें कहेंगे। क्या कहेंगे? You whom reverent love made one another's hermitage, यानी आप जिसका ये जो प्यार था, ये प्यार जो कि रिवरेंट था, आदरणीय था, उसने क्या किया है, एक दूसरे के प्यार को एक हर्मिटेज बना दिया, एक होली प्लेस की तरह बना दिया है। You to whom love was peace that now is rage, यानी तुम जिसके लिए ये जो प्यार था ये कभी एक तरह की पीस, एक तरह की शांति, एक अच्छाई थी, लेकिन अब ये प्यार क्या है तो रेज है, गुस्सा है। क्यों? क्योंकि प्यार वैसा नहीं रहा जैसा पहले पोएट ने इमेजिन किया था। जिस तरह का सच्चा प्यार पोएट करते थे वो अब यहाँ नहीं है।
Who did the whole world soul contract and drove into the glasses of your eyes. यानी इस दुनिया की जो पूरी सोल है, पूरी आत्मा है, वो मानो सिकुड़ गई है और तुम्हारे आँखों में समा गई है। इस दुनिया का जो कुछ भी सच्चाई है वो तुम देख सकते हो, क्योंकि अब तुम्हारी मौत के बाद तुम हेवन में हो और तुम कैनोनाइज हो चुके हो और बहुत ही ज़्यादा होली हो। So meet such mirrors and such spies that they did all to you epitomize. और कुछ इस तरह से तुमने अपना ये जो प्यार है वो इस दुनिया में फैलाया है कि सब तुम्हें एपिटमाइज़ करते हैं, यानी सब बिल्कुल तुम्हारी तरह प्यार करना चाहते हैं। तुम्हारा ये जो लव था ये आइडियल लव था और इसलिए अब इस लव को हर जगह ढूंढा जा रहा है। हर जगह स्पाइज़ हैं, लोग ढूंढ रहे हैं उस प्यार को और मिरर्स हैं ताकि उसमें देख सकें वो सच्चा प्यार, लेकिन वो सच्चा प्यार हमें कहीं मिल नहीं रहा। Countries, towns, courts beg from above a pattern of your love. और साथ ही जो देश हैं, शहरें हैं, जो कोर्ट्स हैं, वो सब क्या कर रही हैं, बेग कर रही हैं, विनती कर रही हैं कि जैसा प्यार आप करते थे बिल्कुल वैसा ही प्यार यहाँ उन लोगों को भी मिल सके। जिस तरह का आइडियल लव था आपका वो आज की जनरेशन भी कर सके। फ्रेंड्स, यहाँ पर ये पोएम ख़त्म होती है। पोएम में पोएट जो हैं वो अपने लव को बहुत ही ज़्यादा सुपीरियर बताते हैं और साथ ही उसे आइडियल भी मानते हैं। और उनका ये भी मानना है कि बाकी की जो दुनिया है, जो बाकी की जनरेशन है, वो वैसा प्यार नहीं करती जिस तरह से वो करते हैं। तो इसलिए उन्हें और उनकी लवर को हमेशा के लिए अकेला छोड़ देना चाहिए, उन्हें डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये थी John Donne की poem The Canonization. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करिए।